अगर आपने फल तोड़ लिया, तो वह उधा होता क्या है, फल तोड़ने के बाद जो भी सड़े, गले, कीड़े वाले फल होते हैं, वो जो है, सारे के सारे फल, वो भगीचे में लोग छोड़ के चले जाते हैं, लेकिन इसका आगे बहुत नुक्सान होता है, क्योंकि उस फ फल को अपने कीट से आक्रांथ कर देते हैं, इसलिए तुड़ाई के बाद बहुत आवश्चक है कि बगीचे का थोड़ा आप प्रबंदन कर लें, जो भी सड़े, गले, कीट वाले फल हैं, उसको आप बगीचे से हटा दें, उसके तोड़ने के उपरांथ जो है, जो भी जो भी अगर कीडे मकौडे डिजीज वाले जैसे कि मैं बता रही हूं, अभी आप देखे यहां पर एक थोड़ा सा यह आप देख लिजिए, यह लीची माइट का प्रकोब शुरू हो गया है, जब इसको आप फल तोड़ेंगे, तो आवश्चक है कि इस तरह के गुच्छ कर दें और उसी में मिला के आप अच्छे से ढख दें, कुछ कालांतर में यह जो बत्तियां और फल हैं वो खाद का काम करेंगे और आपका बगीचा भी सुरक्षित रहेगा, तो इसलिए तुड़ाई के बाद आप बगीचे की एक बर अच्छे से सफाई करें, जिसमें सड और बहुत हैं, जो भी तो बहुत हैं, जो भी डिजी या कीट या रोग से आकरांत तहनियार पत्तियां हैं उसको भी काटके आप हटा दें, जो कटेवे भाग हैं उस पर आप कॉपर ऑक्सिक्लोराइड का गाढ़ा लेप लगा दें और एक बार जो है, एक सिस्टमिक इंस समय में, आपके पौधे जो हैं, वो हल्दी रहें, स्वस्त्र हैं और उसके बाद जो है, आप कम से कम कीड़े और रोग का आकरांत हो उस पर, यह साबधानी बहुत जरूरी है,